क्या है कोरुना का BF.7 वेरियंट? कितना घातक है ओमिक्रॉन का नया वेरियंट? ये लक्षन दिखें तो हो जाएं अलर्ट! चीन में COVID-19 के नय वेरियंट ओमिक्रॉन BF.7 के बढ़ते मामलों ने पूरी दुनिया को चौका दिया है. ओमिक्रॉन के BF.7 वेरियंट के चार मामले भारत में भी पाए गए हैं. गुजराग में 61 साल की जो NRI महिला COVID-19 पाई गई है. उसे वेक्सिन की तीन डोज भी लग चुकी हैं. बावजुद इसके वो कोरुना की चपेट में आ गई हैं. आपको बता दे कोरुना वारस लगातार म्यूटेट हो रहा हैं और म्यूटेशन के कारण इसके लक्षन भी बदर रहे हैं. कई ऐसे मामले भी सामने आए हैं जिनमें वेक्सिनेशन करा चुके लोग भी COVID-19 हो रहे हैं. दरसल कई ऐसे लक्षन हैं जिन्हें कोई भी इनसान सामानने मान कर अंदेखा कर देता है लेकिन वो लक्षन कोरुना की भी हो सकते हैं. ऐसे में अगर आपको भी ये लक्षन दिखें तो इन्हें नजर अंदाज बिलको ना करें. ये लक्षन है गले में खराश, चीक, बहतीनाक, बंदनाक, बिनकफ वाली खासी, सिर्दर्द कफ के साथ खासी, बोलने में परिशानी, मास पेश्यों में दर्द होना, गंध ना आना, ज्यादा बुखार, कमकपी के साथ बुखार आना, लगातार खासी होना, सांस लेने मे समस्य और ठकान महसूस होना अगर आपको ये लक्षन नजर आते हैं तो तुरंट डॉक्टर से सल्हा जरूर ले इन्हें नजर अंदाज बिलकुर ना करें नाशनल हेल्थ सर्विस का कहना कि अगर किसी को इन में से कोई लक्षन नजर आते हैं तो उन्हें अंदेखा करने की जगा पांच दिन तक अन्य लोगों के संपर्क में आने से बचना चाहिए और कम से कम दस दिनों तक बुजर्ग बच्चों या बिमार लोगों से ना मिले जैड़ोई हेल्थ स्टड़ी के मताबिक गंद की कमी और सांस लेने में तकलीफ होना COVID-19 के BF.7 वेरियंट के कॉमन लक्षन है कोरोना के अन्य वेरियंट में भी ये सबसे कॉमन लक्षन था और उसमें COVID-19 का एक मुखे संकेत हुआ करता था लेकिन जिन लोगों को COVID हो रहा है उनमें से सिर्फ 16 फीसदी लोग ही से अनुभव कर पा रहे है मेडिकल एक्सपर्ट के मुताबिक ये वेरियंट इम्म्यून सिस्टम से बच निकलता है संक्रमित होते ही व्यक्ती स्प्रेडर बन जाता है और तेजी से लोगों को संक्रमित करता है चीन में BF.7 की आर वेल्यूस ज्याता होने के पीछे चीनियों की कमजोर इम्मिनिटी भी हो सकती है जीरो कोविड पॉलिसी की वज़े से चीन के लोगों में बाकी दुन्या की तरह हर्ड इम्मिनिटी भी नहीं है मैं कोविड टिकाकरन अभियान के प्रमुक डॉक्टर एनके अरोडा के मुताबिक भारत को चीन में बढ़ते मामलों से डरने की ज़रत नहीं है लेकिन सावधानी बरतनी काफी जरूरी है उन्होंने कहा कि भारत में बड़े स्तर पर वेक्सिनेशन हो चुका है जिसमें बुजर्ग युवा और कम उम्र के बच्चे भी शामिल है इस खबर में फिला लितना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहें One India हिंदी के साथ